टीम इंडिया की जीत के बाद हैरान रह गए श्रीलंका के दिगज जी हाँ दोस्तों आज भारत और श्रीलंका के बीच तीसरा टी-20 मैच खेला गया और इस मैच में टीम इंडिया ने शानदार जीत दर्ज की टीम इंडिया ने हारा हुआ मैच जीता जिसके बाद श्रीलंका क्रिकेट के दिगज हैरान रह गए कुमार संगाकरा लसित मलिंगा मूतिया मुरीली धरन से लेकर महेला जैवर देने ने इस पर कुछ चौकाने वाले बयान दिये है जी हाँ दोस्तों पूरी खबर जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और अगर आप भी टीम इंडिया के फैन हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों आज तीन मैचों की टी ट्वेंटी सिरीज का आखिरी मैच खेला गया जहाँ श्रीलंका ने टॉस जीता और पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और उनका ये फैसला सही साबित हुआ श्रीलंका ने लगातार भारत के विकेट्स जटके पावर प्ले में ही टीम इंडिया ने अपने चार विकेट्स गवा दिये थे जैसवाल दस, संजू जीरो, रिंकू, एक और सूर्या आठ रन बनाकर आउट हो गए इसके बाद शुभमन गिल और शिवम दुबे पारी को संभालते हुए दिख रहे थे लेकिन फिर दुबे भी तेरा रन बनाकर आउट हो गए लेकिन इसके बाद गिल और रियान पराग के बीच एक अच्छी साजेदारी हुई दोनों ने टीम को 100 रनों के पार पहुचाया लेकिन उसके बाद दोनों आउट हो गए गिल ने 49 तो पराग ने 26 रन बनाए इसके बाद वाशिंग्टन सुंदर ने भी 18 गेंदों में 25 रनों की पारी खेली इस तरह टीम इंडिया ने पहले बल्ले बाजी करते हुए 20 ओवर में 9 विकेट खोकर 137 रन बनाए श्रीलंका के लिए टीक्षणा ने 3 और हसा रंगा ने 2 विकेट जटके इसके बाद लक्ष का पीछा करने उतरी श्रीलंका की शुरुआत शानदार रही एक बार फिर उनके ओपनर्स ने उन्होंने अच्छी शुरुआत दिलाई निसंका और कुसल मेंडिस ने 8 ओवर में स्कोर को 50 रनों तक पहुँचा दिया था इसके बाद निसंका जरूर 26 रन बनाकर आउट हो गए लेकिन फिर कुसल मेंडिस और कुसल परेरा ने अच्छी बल्ले बाजी की और 14 ओवर में टीम के स्कोर को 100 रनों तक पहुचा दिया लेकिन इसके बाद टीम इंडिया ने शानदार वापसी की और मैच को सुपर ओवर तक लेकर गए जिसके बाद टीम इंडिया ने शुपर ओवर में सिर्फ दो रन पर रोक लिया और सुपर ओवर में तीन रन को आसानी से हासिल कर इस मैच को भी जीत लिया इसी के साथ टीम इंडिया के सिरीज को भो 3-0 से अपने नाम कर लिया वही दोस्तों टीम इंडिया की इस जीत पर श्रीलंका के दिगजों का रियक्शन सामने आया है सबसे पहले कुमार संगाकरा ने कहा वापसी कैसे करते है कोई टीम इंडिया से सीछे इस मैच में शुरूआत से ही ऐसा लग रहा था श्रीलंका ये मैच जीतने वाली है बलकि 18 वे ओवर तक ऐसा ही लग रहा था कि श्री लंका ये मैच बड़े आसानी से जीत जाएगी लेकिन इसके बाद क्या वापसी की है भारत ने मज़ा ही आगया ये मैच देखकर इसके बाद लसित मलिंगा ने कहा इस मैच को देखकर मुझे टी 20 वर्ल्ड कप की फाइनल की याद आ गई फाइनल में भी आखिरी 5 ओवर में 30 रन चाहिए थे और इस मैच में भी आखिरी 5 ओवर में 30 रन चाहिए थे उसके बाद भारत ने क्या मैच पलटा है तारीफ करनी होगी सूर्य कुमार यादव की उनकी कप्तानी की आखिर दो ओवर उन्होंने पार्ट टाइम गेंदबाजों से ओवर कराई और मैच पलट दिया इसके बाद मुथिया मुरीली धरण ने कहा जीता हुआ मैच कैसे हारते है ये कोई श्री लंका से सीखे हमारे पास तीनों मैच जीतने का अच्छा मौका था तीनों मैच में हमने बल्ले बाजी से शुरुआत अच्छी की और अंत में भी कर गए टीम इंडिया एक चैंपियन टीम है और वो आज भी चैंपियन्स की तरह ही खेले हैं इसके बाद महेला जैवर देने ने कहा क्या मैच हुआ है आज भले ही श्री लंका मैच हार गई लेकिन मैच देखने काफी मज़ा आया टीम इंडिया को तो आजकल हारा हुआ मैच जीतने का जैसे आदत ही हो गई है श्री लंका एक समय आसानी से ये मैच जीत रही थी लेकिन उसके बाद भारती स्पिनर्स ने क्या मैच पलटा है और इसका पूरा श्रेय सूर्य कुमार यादव की कप्तानी को जाती है दबाव में भी वो शान्त रहे और अपनी टीम को जीत दिलाई दोस्तों कुछ ऐसे ब मैच के फ्री लिंक्स डाल दिया करेंगे टेलेग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है